स्पॉंसर टास्क में टीम A बनी विनर, गिफ्ट में मिला प्रसाद बिग बॉस OTT में स्पॉंसर टास्क टीम A ने जीत लिया है यानि निहा प्रतीक और राकेश की टीम ने टास्क में बेतरीन प्रफॉर्मेंस दिखाया और जीत हासिल की नियमों के मताबिक तीन राजियों की तीन तीन डिशिश के नाम बोर्ड पर सबसे पहले टीम के सदस्यों को लिखना था आपको बता दें कि जिन तीन राजियों के डिशिश को पहचान कर कंटेस्टेंस को उनके नाम बोर्ड पर लिखने थे वो राज्य थे महराष्ट्र, सिक्कीम और तमिल नाडू टीम A और टीम B के सदस्यों ने इन ही तीन राज्यों के डिशेश के नाम अपने अपने बोर्ड पर लिखे थे दोनों ही टीमों ने टास्क में बेतरीन पर्फॉर्मेंस दिखाया पहले सदस्यों के लिए महराष्ट का वड़ापाओ, सिक्कीम का मुमोज और तमिल नाडू की इगली जैसे डिशेश के नाम शामिल थे और इसी तरह से दूसरे सदस्यों के लिए भी अलग-अलग नाम था तीनों ही राज्यों के डिशेश के नाम पहले बोर्ड पर लिखकर टीम ए विजिता बन गई और स्विगी की तरफ से उन्हें गिफ्ट हैमपर मिला और गिफ्ट हैमपर में उन्हें मिठाई मिली है जिसका इस्तिमाल घर के सदस्य प्रसाद के रूप में कर रहे हैं आपको बता दे कि इस टास्क में जम कर हसी मजाख हुआ और ये एक फणी टास्क साबित हुआ आपको बता दे कि बिग बॉस के घर में गनपती बपा की मूर्ती की स्थापना की गई है जैसे ही स्पॉंसर टास्क जीत कर घर के सदस्यों को गिफ्ट हैमपर मिला उन्होंने गिफ्ट हैमपर में मिली मिठाई को सबसे पहले भगवान के आगे अर्पित किया और उसके बाद में प्रसाथ के रूट में उसे घर के सभी सदस्यों के बीच बाटा गया बची हुई मिठाई को अगले दिन के लिए प्रसाथ के तौर पर इस्तमाल करने के लिए रख दिया गया है बिग बॉस ओटीटी से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं